तो दोस्तों, मेरे वीडियो पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको चार टाइप की मैसनरी Design होती है, वो बताऊंगा। सबसे पहले ये आपके सामने है, जो फर्स्ट क्लास ब्रिक से मैसनरी Design बनती है, वो है आपके सामने। इसमें आप देख सकते हैं, सभी ईंटें एक समान है और इनके बीच में जो ग्रूव रखे हुए हैं, वो सभी पाँच एम एम के हैं। ब्रिक आप सुनते हो, किताबों में पढ़ते हो, वो यही फर्स्ट क्लास ब्रिक होती है। आज तक आपने जो भी ईंटें देखी है गाँवों में, वो या तो थर्ड क्लास ईंटें होती है या फिर सेकंड क्लास ईंटें होती है। ये फर्स्ट क्लास ब्रिक है जिसके कोने एकदम तिकोने होते हैं सभी साइड से, और ये आर्किटेक्चर पर्पज़ के लिए ऐसी ईंटों का काम में लिया जाता है। इन पे किसी भी प्रकार का प्लास्टर नहीं होता है। यह देखने में बहुत ही सुंदर लगती है और इनकी मेसनरी करने में भी काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। और ये जो नीचे है, ये अपने ट्रेडिशनल भी ईंटें आती है, वो ईंटें हैं, क्योंकि ये फिलिंग में दब जाएगी इसलिए इनको नीचे काम में लिया गया है। जो दिखाने के लिए वाली ईंटें हैं, जिन पे कोई प्लास्टर नहीं आएगा, वो आर्किटेक्चर ईंटें यहाँ पे लगाई गई है। और ये एकदम ही ज़ीरो ज़ीरो काम किया हुआ है, इस पे किसी भी प्रकार का प्लास्टर नहीं होगा। अभी सेकंड जो मैं आपको Design बताने वाला हूँ, वो Design जो अपने गाँव में चलती है, जिस कालू मिस्त्री आके करके चला जाता है, हम बता देते हैं भाई ये ईंटें रही, ये सैंड रही, ये सीमेंट रही, तेरे को जैसे लगाना है लगा, क्योंकि इनके ऊपर होता है प्लास्टर, और प्लास्टर में हमको कोई भी Design विज़ाइन दिखाने की ज़रूरत नहीं होती है। पर्पज़ भले ही ना हो, लेकिन इंजीनियरिंग पर्पज़, इसकी स्ट्रेंथ, इसकी ड्यूरेबिलिटी हमको देखनी होती है। उसका वीडियो मैंने अलग से बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हैं कि इन ईंटों का जो मेसनरी है वो कैसे की जाती है। अभी ये सेकंड ईंटें हैं, ये ईंटें नहीं है, ये टाइल्स है। ईंटों जैसी Design दिखाने के लिए यहाँ पे लगाई गई है। ये देखिए 10 एम एम की ये टाइल्स आती है, होती वैसे ही इनका जो प्रोसेसिंग है, जो मैन्युफैक्चरिंग है, वो ईंटों के जैसे ही होता है, लेकिन ये थिकनेस में कम होती है और ये डायरेक्ट दीवार पे केमिकल से चिपकाई जाती है। इनमें ये ईंटें लगाई हुई है ऐसा दिखाने के लिए ये टाइल्स लगाई जाती है, इसको ब्रिक क्लेडिंग बोलते हैं। ये आपके सामने है और इसमें भी जो ग्रूव है वो पाँच एम एम जितना है या तीन एम एम जितना रखा जाता है। वो पार्टी पे डिपेंड करता है कि वो पाँच एम एम का ग्रूव दिखाना चाहती है या फिर तीन एम एम का ग्रूव दिखाना चाहती है।
और ये जो आपने फ़िल्मों में देखा होगा कि ईंटों की जो ब्रिक होती है या कहीं बंगलों में देखा होगा, जो ईंटों की ब्रिक की क्लेडिंग होती है वो यही होती है। इस पर भी किसी प्रकार का कोई प्लास्टर नहीं आता है। सिर्फ और सिर्फ आर्किटेक्चर पर्पज़ के लिए ऐसी जो ब्रिक की Design है वो टाइल की क्लेडिंग लगा के बनाई जाती है, जैसे कि लगे ऐसे कि ब्रिक का मेसनरी की हुई है। फिर उसके बाद में मैं बताता हूँ आपको दूसरे वाली चौथी वाली जो Design है अपनी, मैंने आपको तीन बताई, पहले फर्स्ट क्लास की, फिर ट्रेडिशनल, फिर जो अपने टाइल की क्लेडिंग है, फिर ये बाद में है ये चौथी जो मैं आपको बता रहा हूँ फोर्थ। इसमें किसी भी प्रकार की ईंटें काम में नहीं ली जाती है। इसमें आपने देखा होगा चाइना से बहुत वीडियो आते हैं, बहुत कारीगर लोग देखते भी हैं। इसमें टेप लगा दी जाती है, टेप लगा के फिर उसके ऊपर प्लास्टर कर दिया जाता है या फिर उसकी उसी हिसाब से इसमें टेप के ऊपर जो ये केमिकल है या प्लास्टर है लगा दिया जाता है और रेड कलर डाल दिया जाता है। फिर उसके बाद में उस टेप को खींच लिया जाता है, जिससे कि ये अपने को ब्रिक का ब्रिक मशीनरी जैसा लगे। और ये आपके सामने चार से पाँच सैंपल बनाए हुए हैं, जो अपने केमिकल लगा के, टेप लगा के, फिर उसके बाद में ब्रिक का जो Design दिखाना है वो लगाया हुआ है। इसमें भी देखिए कहीं पे कम माल लिया हुआ है, कम केमिकल लगाया हुआ है, कहीं पे ज़्यादा लगाया हुआ है और ये सैंपल बनाए हुए हैं। और वो जो फर्स्ट क्लास ब्रिक के जो मेसनरी थी, सबसे पहले जो मैंने आपसे दिखाई थी, वो मेसनरी की हुई है। ये सैंपल लगाया हुआ है पार्टी को दिखाने के लिए कि इसमें से कौन सा अच्छा रहेगा या कौन सा लगाना है, आर्किटेक्चर पर्पज़ से कैसा दिखेगा, उसके लिए तीन चार सैंपल दिखाए हुए हैं। और आपको अगर देखना है कि ये Design कैसे बनाई है तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें। तो आपको जब पूरा काम होगा तो मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे बनाया हुआ है, जो चाइना से आप वीडियो देखते हो। और ये ना सोचो कि सब काम चाइना में होते हैं, हमारे भाई इंडिया में भी ये काम होते हैं। आजकल सभी जगह ये काम होने लग गए हैं, सिर्फ चाइना में नहीं होते, हमारे यहाँ भी ऐसे ज़ोरदार ज़ोरदार मिस्त्री बैठे हुए हैं जो ऐसा काम करते हैं। तो दोस्तों, मैंने आपको पूरा बताया आर्किटेक्चर पर्पज़ से जो ईंटों की Design होती है चार प्रकार की, वो कैसे होती है। वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें ताकि यह Design में आपको आने वाले टाइम में बता सकें।